जैसा कि किसान भाई जानते हैं कि अमरूद को लेयरिंग से ही हम लोग प्रवर्धन करते हैं, लेकिन आज आप लोगों को एक नई तकनीक के बारे में बताना चाहता हूँ, जो कि वेज ग्राफ्टिंग के द्वारा अमरूद का प्रवर्धन किया जा सकता है। इस तकनीक को जानने के लिए सबसे पहले आपको बड स्टिक की लेने की आवश्यकता है, यानी कि सायन स्टिक। सायन स्टिक लेने का तरीका है कि वो पेंसिल थिकनेस, यानी कि छोटी उंगली के बराबर के थिकनेस का हम लोग सायन के लिए सेलेक्ट करते हैं। आइए आपको बताएँ, इस अमरूद के पेड़ में ये टहनी जो है ये सायन स्टिक हो गया। इसमें हम लोग क्या करते हैं, सात दिन पहले इसको डिफोलिएट कर देते हैं। डिफोलिएट करने का तरीका है लीफ के एक्सिल को काट देना, इस तरह से हम लोग काट देते हैं ताकि जो फूड मटेरियल है, जो कार्बोहाइड्रेट है, वो एक्सिल में जमा रह के और इसको प्रस्फुटित करे। इसके लिए हम लोग लीफ को सात दिन पहले काट देते हैं, जिस क्रिया को डिफोलिएशन कहते हैं। ये करीब करीब एक वेज ग्राफ्टिंग के लिए छः इंच का हम लोग चुनाव करते हैं। आइए अब बताएँ कि हम लोग कैसे सीडलिंग का तैयारी करेंगे और किस सीडलिंग पे इसको लगाना है। कम से कम सीडलिंग जो होनी चाहिए वो तकरीबन एक साल पुरानी होनी चाहिए और इतना ही मोटा होना चाहिए ताकि सक्सेस रेट इसमें ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। और तकरीबन आपको बता देना चाहता हूँ, वेज ग्राफ्टिंग से 90 से 98 परसेंट का सक्सेस है, जहाँ तक कि आपको लेयरिंग से, जिसको आप गुटी बोलते हैं, चाइनीज़ लेयरिंग बोलते हैं या लेयरिंग बोलते हैं या कलम बांधना बोलते हैं, उससे करीब करीब आपको 70 से 80 परसेंट तक ही जाता है। तो तकरीबन आपको 10 से 12 परसेंट का इसमें मुनाफा होता है।